साथियों, पिछले कुछ वर्षों में भारत ने विकास की जो गती प्राप्त की हैं, जो उपलब्दियां हासिल की हैं, वो असाधरन है, अभुद्पुर्व है जब भारत कोविट महमारी के बीच कुछ महिनों में ही स्वदेशी वैक्सिन बना लेता है, जब भारत अपने नागरिकों को 220 करोड से ज़्यादा वैक्सिन डोज मुप्त लगाने का रेकॉर्ड बनाता है, जब वैश्वीक अस्तिर्था के बीच भी भारत विश्व की उभरती अर्थेववस्ता बनता है, जब भारत विश्व की बड़ी एकोनोमी से कॉम्पिट करता है, तोब फाइव एकोनोमी में शामिल होता है, जब भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप एकोसिस्टिम मनता है, जब मोबाइल मैनुपेक्टिरिंग जैसे एक शेत्रों में, इलेक्ट्रोनिक मैनुफेक्टिरिंग जी खेत्रे में, मेकिन इंडिया का डंका बसता है, जब भारत अपने दम पर, टेजस फाइटर फ्लेंड, एरकाप्ट केरियर, आयनेस विक्रांग, और अरिहंत जैसी नुकलियर सब्मरीन बनाता है, तो स्वाभाविक है, दुनिया और दुनिया के लोगों में, कुरियोसिटी होती है कि भारत क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, लोग जानना चाहते हैं, कि भारत की स्पीड क्या है, स्केल क्या है, भारत का फ्यूचर क्या है, इसी तरह, जब कैस्टलेस एकोनमी की बात होती है फिंटक की चर्चा होती है, तो दुनिया ये देखकर है रात में है, कि विश्व के 40% real-time digital transaction भारत में होते हैं, जो स्पेस के future की बात होती है, तो भारत की चर्चा स्पेस technology के most advanced देशों में होती है, भारत एक बार में 100-100 satellite launch करने का record बना रहा है, software और digital technology के खेतर में हमारी ताकत दुनिया देख रही है, आप में से बहुत से लोग भी इसका बहुत बड़ा जरिया है, भारत का ये बढ़ता हुआ सामर्थ, भारत का ये तमखम, भारत की जुड़ों से जुड़े हर व्यक्ति का स्चीना चौड़ा कर देता है, वैश्विक मंजपर, आज भारत की आवाज, भारत का संदेश, भारत की कही बात, एक अलग ही माइने रखती है, भारत की ये बढ़ती है, ताकत आने वाले दिनों में और ज्यादा बढ़ने वाली है, और इसलिए भारत के प्रती जिग्यासा, भारत के प्रती कुरियोसिटी भी और बढ़ेगी, और इसलिए विदेश में रहने वाले भारतिय मुल्के लोगों की, प्रवासी भारतियों की जिम्मेदारी भी बहुत बढ़ जाती है, आपके पास, आज भारत के बारे में जितनी व्यापक जानकारी होगी, उतना ही आप दूसरों को भारत के बढ़ते सामर्थे के बारे में बता पाएंगे, और तथ्यों के आधार पर बता पाएंगे, मेरा आग्रह है कि आपके पास कल्चरल और स्पिरिचल जानकारी के साथ साथ भारत की प्रगती की अपडेटेड इन्फरमेशन होनी चाहिए